हेलो फ्रेंड मेरे नाम है अंकीत रामी और मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि Microsoft की जो अपरेटिंग सिस्टम है वो हम Android डिवाइस के अंदर किस तरीके से चला सकते हैं सबसे पहले आपको यहां पे एक फाइल डाउनलोड करनी है जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिवी है यहां पे आपको अलग फाइल दिखेगी अपरेटिंग सिस्टम अंड्रोड डिवाइस में किस तरीके से इस्टॉल करते है वो दिखाता हूँ यहां पे अपको लिंबो करके एक अप्लिकेशन दिख रही है उस एप्लिकेशन को आपको डाउनलोड करने है जैसे यह आप उसको डाउनलोड कर दोगे उसके बाद इस्टॉल कर देना है यहां पे अपको न्यू पे क्लिक करना है उसको ओपन करने के बाद यहां पर मेरे यहां पर इंस्टॉल है इसलिए मेरे ओपन कर रहा हूँ उसके बाद आपको उसकी कंफिगरेशन साथ करनी यह लाइक उसमें सी प्यू कौन सा देना चाते हो आपके मसीन की टाइप क्या है उसके अंदर कितनी रैम होगी कितना प्रोसेसर होगा उसके बाद स्टोरेज जो भी मैंने आपको जो फाइल बोली थी डाउनलोड करने के लिए जो भी फाइल मैंने डाउनलोड करने के बाद मेरे कॉंप्यूटर में रखी हुई है आप यहां पे देख सकते हो hp.image करपे रखा हुआ यह फाइल इसको मैं यहां पे सिलेक कर देता हूँ और मैं उसको रिमो स्टोरेज में भी करता हूँ और रिमोबेबल स्टोरेज में भी यहां पे जो सिलेक कर देता हूँ जब भी मैं उस फाइल को सिलेक करता हूँ आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि उस से कहां सब अप्रेटिंग सिस्टम हर्डिक्स में मैंने जो रखियो रखिया हुई इसले में यहां पर हैडिक्स कर रहा हूँ और यहां पर मैं फुल स्क्रीन सेटर चाहिए उसके बाद युजर पुरा Microsoft Windows XP है जो मेरे computer में run हो रहा है और इसका use करके मैं मेरे कोई भी website डेवलोप करनी हो या फिर मुझे कोई काम करना हो या फिर मेरे पास कोई Android का tablet हो उसके अंदर भी मैं इसका use कर सकता हो आप screen पे देख सकते हो कि उसकी जो bootloading file है और वो अगेरा सब लोड हो रही है जो यहां पर आपको दिखेगा अगर आप Windows operating system phone में launch करते हो अभी तो जारे phone में बहुत ही high graphics और बहुत अच्छी देम और वगेरा होती है जिसके तुरू आपका उचो मोबाइल है एक laptop की तरह work करेगा और उसके अंदर आप camera उसका कोई store है वगेरा वगेरा आप use कर सकते हो इ देख सकते हो मेरा Windows XP है वो स्टार्ट हो चुका है उसके बाद मैं start पे click करता हूँ जैसे ही मैं start पे click कर रहा हूँ अब देख सकते हो उसका जो start button है वो start menu हमारे computer में जिस तरीके से आता है उस तरीके से यहां पर start menu हो रहा है फिर मैं control panel पे select करता हूँ जिस तरीके से हम computer मे control panel में जाते है और उसकी theme और वगेरा change करते है उस तरीके से आपको सारे option यहाँ पे दिख जाएंगे और उसकी configuration का भी आप use कर सकते हो यहाँ पे display है फिर उसकी जो theme है deck time है कोई software एड या रिमूव करना है कोई driver एड या रिमूव करना है सारे option आ रहा है जिस तरीके से हमारे computer और laptop में आते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो Mac theme को select कर रहा हूँ और उसका use कर रहा हूँ जैसे मैं उसको click करके apply पे click कर दूँगा उस theme के अंदर जो भी structure है जो भी layout होगा automatically मेरे computer के अंदर जो चल रहा है इस तरीके से आप इसका use कर सकते हो साथी साथ windows के जो default program आते है यहाँ पे प्रोग्राम में not paid है MS Paint है उसका भी आप use कर सकते हो आप देख सकते हो कि मैं अभी इसका काम खतम हो चुका है इसको close कर रहा हूँ साथी साथ इसको close करने के बाद मैं not paid को start करके आपको दिखाऊँगा कि वो किस तरीके से work करता है आप screen पे देख सकते होगी जैसे ही मैं start menu पे click करता हूँ आप देख सकते हो अभी मैं not paid को select कर रहा हूँ मैं not paid को select करने के बाद double click करता हूँ open हो गया यहाँ पे अभी आप keyboard और mouse अपने phone का keyboard और mouse होता है उसका भी use कर सकते हो मैं keyboard का use करके यहाँ पे अंकीत रामी साइट टेक्स लिख रहा हूँ मेरा नाम लिख रहा हूँ फिर उस नाम को लिखने के बाद मैं यहाँ पे format menu में जाके उसको कुछ font देना चाहता हूँ विंडोस के operating system अपने phone में चला सकते हो ऐसी ही hacking related और android phone related trick and trick जानने के लिए बने रही है इस AR InfoWay चैनल पे अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इस AR InfoWay की चैनल को like, share and subscribe जरूर कर दीजेगा ठैंक्यू वेरी मच और बने उतना सायर करिये जिससे मेरे चैनल को view मिलते रहे ठैंक्स